बिहार आईटीआई का ऑनलाइन फॉर्म 5 जुलाई से शुरू हो रहा है। आईटीआई से संबंधित सभी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहाँ से जाके आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और ऑनलाइन से जुड़ी सारी जानकारी ले सकते हैं। एडवर्टीजमेंट जो है BCECE बोर्ड के तरफ से यहाँ पे जारी कर दिया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। 2021 में जो आईटीआई का एग्जाम होगा, काउंसलिंग होगा, सिलेक्शन होगा, कॉलेज में आपका जब तक नाम नहीं लिखा जाए तो उससे जुड़ी आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप कमेंट के माध्यम से ले सकते हैं। आप अपना क्वेरी जो है कमेंट बॉक्स में छोड़िएगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल स्टेप तक, काउंसलिंग तक आपको सारी जानकारी इस प्रोस्पेक्टस में दिया हुआ है, इस एडवर्टीजमेंट में दिया हुआ है। ये अवश्य डाउनलोड कर लीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो इस पीडीएफ में आपको वो क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहाँ से जाके आप लोग इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें रजिस्ट्रेशन होता है पार्ट ए और पार्ट बी में, जो दोनों जो है हार्ड कॉपी आपको रखने होंगे। स्टेप वन में होता है पहले रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन करते समय आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल के आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। उसके बाद दूसरा स्टेप होता है लॉगिन करके आपको कंप्लीट फॉर्म भरना होता है। ठीक है, तो पहले स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करने होते हैं। दूसरे स्टेप में पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे आपका एड्रेस, ठीक है, भरने होंगे और तीसरे में आप फोटो अपलोड करने होंगे और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। सारे इन्फॉर्मेशन जो है आपको इसमें दिया हुआ है, आप लोग डाउनलोड करके वन बाय वन पढ़ सकते हैं। ठीक है, स्टेप फोर में एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन, आप जो आईटीआई का फॉर्म भरिएगा उसमें आप शैक्षणिक योग्यता आपको भरने होंगे। आप दसवीं कक्षा उत्तीर्ण किए हैं इस साल, या मैट्रिक या इंटर या बीए है, कोई और आप एजुकेशन होल्डर हैं, वो आपको भरने होंगे। फाइव स्टेप में यहाँ पे प्रीव्यू योर एप्लीकेशन है। आप जो भी इन्फॉर्मेशन फॉर्म में भरे हैं, जो भी जानकारी आप फॉर्म में दिए हैं, सभी इन्फॉर्मेशन को अच्छी तरह से चेक कर लेना है, किसी तरह का कोई गलती तो नहीं है। उसके बाद फाइनल आपको सबमिट कर देना है, क्योंकि सबमिट हो जाने के बाद मॉडिफिकेशन का अलग से डेट निकाला जाता है। लेकिन आप ऐसा क्यों करेंगे जो कि दोबारा मॉडिफाई करना होंगे आपके फॉर्म को। तो पहले स्टेप में आपको हंड्रेड परसेंट फॉर्म को आ, सही भरना है। उसके बाद लास्ट स्टेप आता है, जब आप फाइनल सबमिट कर दीजिएगा तो उसके बाद सिक्स स्टेप आता है पेमेंट का, जो कि एस सी एस टी के लिए एक सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है और जनरल बीसी ईबीसी के लिए सात सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है और जो फिजिकल हैंडीकेप है उन लोगों के लिए चार सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। आप जो है एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं और ऑफलाइन यानी कि चालान के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। दोनों ही प्रकार के यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं payment mode offline NEFT challan option to select the अपना चालान डाउनलोड करके आपको बैंक में जाना होगा। ठीक है, अगर ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो आप debit card, credit card, net banking के माध्यम से जो है एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट कर सकते हैं।
स्टेप यहाँ पे सेवन में दिया, दिया हुआ है पार्ट ए और पार्ट बी, ठीक है। यहाँ पे मैं सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी एप्लीकेशन फॉर्म आप भरिएगा उनको आपको संभाल पे रखना है, कहीं पे आपको हार्ड कॉपी जो है भेजने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए hard copy part A and part B download कर प्रिंट निकाल कर अपने पास सुरक्षित रख ले, क्योंकि उसमें आपके द्वारा भरी गई सारी प्रविष्टियाँ एवं परिषद के द्वारा उपलब्ध कराया गया रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, जिसका उपयोग काउंसलिंग के समय या भविष्य में आपके द्वारा किया जा सकता है। इसीलिए दोनों जो है आपको रख लेना है, पीडीएफ फॉर्मेट में भी और हार्ड कॉपी भी। पीडीएफ फॉर्मेट आप अपने ड्राइव में रख लीजिएगा ताकि वहाँ पे सुरक्षित रहे कि कभी आपका वहाँ पे खोने का चांस नहीं बनता है, ठीक है। उसके बाद मैं आप इसका डेट इंपॉर्टेंट बता दूं कब से कब इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो रहा है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ऑनलाइन स्टार्टिंग डेट जो है पाँच जुलाई 2021 से लेकर यहाँ पे पाँच अगस्त 2021 तक ग्यारह बजकर उनसठ यानी कि रात बारह बजे तक आप ऑनलाइन कर सकते हैं पाँच अगस्त तक, यानी कि नेट यहाँ पे तीस दिन का समय दिया हुआ है फॉर्म भरने का। उसके बाद यहाँ पे लास्ट डेट पेमेंट, अगर आप फॉर्म भर देते हैं, कंप्लीट फॉर्म भर देते हैं, पेमेंट नहीं करते हैं तो उसका लास्ट डेट दिया हुआ है सात आठ दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है। संडे मंडे को छोड़कर जो चालान के माध्यम से पेमेंट करेंगे वो तो बैंक बंद रहेगा, तो यहाँ पे बैंकिंग यहाँ पे दे दिया है, बैंकिंग आवर में ही वो काम होगा। उसके बाद यहाँ पे अगर ऑनलाइन फी पेमेंट करते हैं तो उसका लास्ट यहाँ पे देख सकते हैं नौ आठ दो हज़ार इक्कीस तक दिया हुआ है। उसके बाद एडमिट सॉरी यहाँ पे देखिए फॉर्म यहाँ पे register candidate online editing of application, अगर आप फॉर्म भरते हैं और फाइनल सबमिट कर देते हैं और आपके फॉर्म में कोई नाम में स्पेलिंग में गड़बड़ी है, किसी भी तरह के कोई फॉर्म में गड़बड़ी है, उसे आप दोबारा मॉडिफाई या एडिट कर सकते हैं। उसका डेट यहाँ पे दिया हुआ है दस आठ से लेकर बारह आठ दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है। इस समय आप जो है उस फॉर्म को लॉगिन करके मॉडिफाई कर सकते हैं, ये बोर्ड के द्वारा अलग से लिंक प्रोवाइड किया जाएगा। एडमिट कार्ड का रिलीज करने का डेट अभी यहाँ पे नहीं किया गया है इशू। जैसे एडमिट कार्ड का नोटिफिकेशन देगा हम आपको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक के माध्यम से अपडेट देते रहेंगे। तो आप मेरे वेबसाइट का ज़रूर बुक मार्क कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को समय समय पर जानकारी मिलते रहें। उसके बाद प्रोसेस एग्जामिनेशन डेट भी नहीं दिया हुआ है। मैं आईटीआई से संबंधित और भी वीडियो बनाया हूं जिसमें आपको यह जानकारी दिया हूं कि आईटीआई में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहां से इसकी तैयारी करें। और मैं आपको बता दूं, अगर आप मोस्ट वीवीआई इंपॉर्टेंट आईटीआई को क्वेश्चन लेना चाहते हैं उसका भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि आपको पिछले सालों में जो आईटीआई में क्वेश्चन पूछे गए हैं सेम उसी वही क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और वो आप जो ई बुक मैं आपको दूंगा उसे अगर आप पूरी तरह से तैयारी कर लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप आईटीआई जो है इंट्रेंस एग्जाम में क्वालिफाई कर जाइएगा। तो अगर आप लोग को ई बुक चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। जो स्टूडेंट ई बुक लेना चाहते हैं बहुत ही कम दामों में आपको मिल जाएगा, लगभग सौ रुपये तक आपको ई बुक मिल जाएगा, जिसके माध्यम से आप आईटीआई का पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। और ये एक्सपर्ट के द्वारा बनाया गया है, पिछले कई सालों से क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहे हैं और विद्यार्थियां जो है अच्छी नंबर वो ई बुक के माध्यम से ला रहे हैं। तो आपको चाहिए तो अपना कमेंट ज़रूर दीजिएगा। और ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो रहा है, तो हम आपको एक सेपरेट वीडियो बना के दे देंगे जब इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। आज तीन जुलाई है और ये दो दिन के बाद इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.